नमस्कार सभी साथियों को, RAITHAN परिवार में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है दोस्तों। तो हो जाइए तैयार आज की ANTIBIOTIC GK की सीरीज में। आज की जो हमारी सीरीज रहने वाली है दोस्तों, अंटार्कटिका महाद्वीप के रहने वाली है दोस्तों। आपको जो एक से डेढ़ घंटे की वीडियो आप अंटार्कटिका महाद्वीप की देखते हो, आपको मात्र 10 से 15 मिनट की वीडियो के अंदर आपको पूरा का पूरा अंटार्कटिका महाद्वीप क्लियर हो जाएगा। तो क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा। क्लास की नोटिफिकेशन और PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध हो जाएगी। बात करते हैं हमारे अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में बात करते हैं दोस्तों। अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में हम बात करेंगे। आपको जो सामने सफेद सफेद आपको जो ग्लोब पर दिखाई दे रहा है, यह है आपके अंटार्कटिका महाद्वीप है दोस्तों। इसकी जो खोज की थी कैप्टन जेम्स कुक ने की थी, 1773 में की थी। कब की थी दोस्तों? 1773 में की थी। और ये विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप है। जो हमारे धरातल पर, धरती पर सात महाद्वीप हैं, इसमें से सबसे पांचवा सबसे बड़ा जो महाद्वीप है दोस्तों वो हो गया आपके अंटार्कटिका महाद्वीप हो गया। कौन सा हो गया? अंटार्कटिका महाद्वीप हो गया। और इसका जो प्राचीन नाम था वो टेरा इनकॉग्निटा था। क्या नाम था? टेरा इनकॉग्निटा अंटार्कटिका महाद्वीप का पुराना नाम था, वर्तमान नाम इसका अंटार्कटिका महाद्वीप है दोस्तों। जिस प्रकार से आपके घर में उपनाम होते हैं, जिस प्रकार आपका नाम रमेश है तो घर में प्यार से रामू भी बुलाते होंगे, यह आपका उपनाम हो गया दोस्तों। इसी प्रकार अंटार्कटिका महाद्वीप का भी क्या है? उपनाम है। प्रत्येक महाद्वीप के क्या है दोस्तों? उपनाम होते हैं। बात करते हैं हम अंटार्कटिका महाद्वीप के उपनाम के बारे में बात करते हैं। इसे निर्जन महाद्वीप कहा जाता है। इसे क्या कहते हैं दोस्तों? निर्जन महाद्वीप कहा जाता है। इसे ही जनशून्य महाद्वीप कहा जाता है, क्योंकि यहां पर कोई जनसंख्या निवास नहीं करती, यह जनसंख्या रहित क्षेत्र है, इसलिए इसे निर्जन महाद्वीप कहा जाता है। और यह विश्व का सब सर्वाधिक ऊंचाई वाला महाद्वीप है दोस्तों। विश्व का सब सर्वाधिक ऊंचाई वाला महाद्वीप आपके अंटार्कटिका महाद्वीप है और इसे ही विश्व का सबसे ठंडा महाद्वीप कहा जाता है। स्वाभाविक सी बात है, ठंडा महाद्वीप इसलिए कहा जाता है इसे क्योंकि यहां पर विश्व की सबसे ज्यादा बर्फ अकेले अंटार्कटिका महाद्वीप पर पाई जाती है। और कितनी पाई जाती है? छियासी परसेंट विश्व की अकेले अंटार्कटिका महाद्वीप पर क्या पाई जाती है? बर्फ पाई जाती है। इसलिए इसे विश्व का सबसे ठंडा महाद्वीप कहा जाता है दोस्तों। विज्ञान को समर्पित महाद्वीप, इसे क्या कहा जाता है? विज्ञान को समर्पित महाद्वीप भी कहते हैं। इसे ही श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? श्वेत महाद्वीप। श्वेत मतलब इसे सफेद और महाद्वीप मतलब महाद्वीप हो गया, या इसे सफेद रेगिस्तान भी बोला जाता है। क्या बोलते हैं? श्वेत महाद्वीप या सफेद रेगिस्तान बोला जाता है, क्योंकि यहां पर अट्ठानवे परसेंट जो भाग है अंटार्कटिका महाद्वीप का, अट्ठानवे परसेंट जो भाग है अंटार्कटिका महाद्वीप का, वो हमेशा बर्फ से ढका रहता है, हिमाच्छादित रहता है। दो परसेंट में अगर हम बात करते हैं तो पामर जो प्रायद्वीप है आपके अंटार्कटिका महाद्वीप का, वो बर्फ विहीन रहता है, उस पर बर्फ नहीं जमती है, इसलिए अट्ठानवे परसेंट भाग क्या रहता है, हिमाच्छादित रहता है दोस्तों। आगे हम बात करते हैं, इसे विश्व का सबसे बड़ा रेफ्रिजरेटर कहते हैं। अंटार्कटिका महाद्वीप को क्या कहते हैं दोस्तों? विश्व का सबसे बड़ा रेफ्रिजरेटर कहा जाता है। जिस प्रकार से हमारे फ्रिज के अंदर बर्फ जमती है, उसी प्रकार से अंटार्कटिका महाद्वीप पर भी क्या जमी रहती है, बर्फ जमी रहती है। और छियासी परसेंट आपके अंटार्कटिका महाद्वीप पर विश्व की पूरी छियासी परसेंट बर्फ अकेले अंटार्कटिका महाद्वीप पर पाई जाती है दोस्तों, इसीलिए इसे विश्व का सबसे बड़ा रेफ्रिजरेटर कहा जाता है। इसे ही विश्व का सबसे बड़ा, सबसे ठंडा मरुस्थल भी कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि यहां पर बर्फ रहती है, इसलिए इसे विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल भी कहा जाता है। क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करते रहिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा दोस्तों। अगर हम बात करें, इसे गतिशील महाद्वीप भी कहा जाता है दोस्तों, इसे परिवर्तनशील महाद्वीप भी कहा जाता है, इसे गतिशील महाद्वीप या परिवर्तनशील महाद्वीप कहा जाता है। अंग्रेजी में अगर हम बात करते हैं इसे तो डायनेमिक कॉन्टिनेंट कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि इसका जो भौगोलिक जो आकार है, अंटार्कटिका महाद्वीप का जो भौगोलिक आकार है दोस्तों, वो ऋतु परिवर्तन के साथ क्या रहता है, बदलता रहता है, इसलिए इसे गतिशील या परिवर्तनशील महाद्वीप भी कहा जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहां नब्बे परसेंट मीठे पानी का खजाना, नब्बे परसेंट मीठे पानी का खजाना है, मतलब यहां पर नब्बे परसेंट क्या है, मीठा पानी है दोस्तों। यह दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। जो हमारा अंटार्कटिका महाद्वीप है, जो हमारा अंटार्कटिका महाद्वीप है दोस्तों, वो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। अगर हम बात करें दक्षिणी ध्रुव के बारे में, हम बात करें साउथ पोल के बारे में हम बात करें, जो दक्षिणी ध्रुव होता है वह इसके मध्यस्थ स्थित है। क्या है, बीचों बीच मध्यस्थ स्थित होता है हमारा दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका महाद्वीप के। यहाँ छह महीने रात होती है और छह महीने क्या होता है, दिन होता है दोस्तों। यहाँ छह महीने रात और छह महीने क्या रहता है, दिन रहता है। छह महीने तक लगातार सूर्य उदय रहता है और लगातार छह महीने सूर्य अस्त रहता है। यहाँ छह महीने अंधकार रहता है और छह महीने प्रकाश रहता है दोस्तों। हम बात करते हैं आगे मुख्य भूमि पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति के बारे में हम बात करते हैं, जो हमारा अंटार्कटिका महाद्वीप है दोस्तों, जो हमारा निर्जन महाद्वीप है दोस्तों, जो हमारा टेरा इनकॉग्निटा जो महाद्वीप है दोस्तों, उसकी मुख्य भूमि पर, मेनलैंड पर, मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला जो प्रथम व्यक्ति है वो थे आपके फेबियन विलियम सोसेन। कौन थे? फेबियन विलियम सोसेन थे, जो 1820 में अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुंचे थे दोस्तों। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मुख्य भूमि पर, अंटार्कटिका महाद्वीप की मुख्य भूमि पर पहुंचने वाला दूसरा व्यक्ति कौन था? तो दूसरे व्यक्ति हो जाएंगे आपके कैप्टन जॉन डेविस हो जाएंगे। वो एक साल बाद गए थे, 1821 में गए थे। फेबियन जो विलियम सोसेन थे वो 1820 में गए थे, ये 1821 में गए थे। हम बात करते हैं अंटार्कटिका पर पहुँचने वाला प्रथम भारतीय व्यक्ति के बारे में हम बात करते हैं। जो प्रथम भारतीय व्यक्ति हैं वो हो जाएँगे आपके लेफ्टिनेंट रामचरण दास हो जाएँगे, जो 1960 में अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुँचने वाले भारत के पहले व्यक्ति थे। अगर हम बात करें दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति, अंटार्कटिका महाद्वीप के मध्य में कौन कौन सा ध्रुव स्थित है? दक्षिणी ध्रुव स्थित है, और वहाँ पर पहुँचने वाला विश्व का पहला व्यक्ति था एमंडसेन। कौन थे? एमंडसेन थे, जो 1911 में दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाले पहले व्यक्ति थे। आगे हम बात करते हैं तो दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला भारतीय व्यक्ति, पहला भारतीय व्यक्ति कौन था? तो वो हो जाएँगे आपके डॉक्टर गिरिराज सिरोही हो जाएँगे। कौन हो जाएँगे दोस्तों? डॉक्टर गिरिराज सिरोही हो जाएँगे। और आपके सामने अब है पाल्मर द्वीप। आपके सामने दिखाई दे रहा है आपको अंटार्कटिका महाद्वीप दिखाई दे रहा है, और अंटार्कटिका महाद्वीप के जो आपको लाल जो रंग का हिस्सा दिखाई दे रहा है ये हो गया आपके पामर प्रायद्वीप हो गया। कौन सा हो गया दोस्तों? पामर प्रायद्वीप हो गया। और पामर प्रायद्वीप एकमात्र बर्फ मुक्त क्षेत्र है। कैसा है? बर्फ मुक्त क्षेत्र है, बर्फ स्वतंत्र क्षेत्र है, यहाँ पर बर्फ नहीं होती। उत्तरी भाग को इसके जो आपके प्रायद्वीप है पामर प्रायद्वीप, इसके उत्तरी भाग को ग्राहम लैंड कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? ग्राहम लैंड कहते हैं। और जो आपके पामर प्रायद्वीप की वजह से अंटार्कटिका पर अट्ठानवे परसेंट बर्फ पाई जाती है, दो परसेंट खुद आपके प्राइमर प्रायद्वीप पर नहीं पाई जाती। और आपके अगर हम बात करें माउंट अरेबस पर्वत के बारे में बात करें, किसके बारे में? माउंट अरेबस के बारे में बात करें तो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो रोस द्वीप पर स्थित है, जो आपको दिखाई दे रहा है वोल्केनो, जो आपको माउंट इरेबस जो पर्वत दिखाई दे रहा है, जो ज्वालामुखी दिखाई दे रहा है दोस्तों, वो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है अंटार्कटिका महाद्वीप का, जो आपके इरेबस को किस पर है? रोस द्वीप पर स्थित है। कहां है? रोस द्वीप पर स्थित है। और ये विश्व का सबसे दक्षिणतम सक्रिय ज्वालामुखी है, बिल्कुल दक्षिण में पाया जाने वाला सबसे दक्षिणतम सक्रिय ज्वालामुखी विश्व का वो हो जाएगा आपके माउंट अरेबस हो जाएगा, जो रोस द्वीप पर क्या है, स्थित है दोस्तों। आगे हम बात करते हैं जो आपके ट्रांस अंटार्कटिका रेंज, जो आपके अंटार्कटिका महाद्वीप है, इस पर एक पर्वत श्रृंखला पाई जाती है, उसका नाम हो गया दोस्तों ट्रांस अंटार्कटिका रेंज हो गया, इसे ही क्वीन मोड पर्वत भी कहा जाता है। अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला ट्रांस अंटार्कटिका रेंज है दोस्तों, और यह अंटार्कटिका महाद्वीप को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है। अंटार्कटिका महाद्वीप को लगभग दो बराबर भागों में बांटने वाली जो पर्वत श्रृंखला है वो ट्रांस अंटार्कटिका रेंज हो जाएगी, जिसे क्या कहा जाता है? क्वीन मोड पर्वत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्वीन मोड पर्वत। ये दो बराबर भागों में क्या कर रही है? अंटार्कटिका महाद्वीप को बांट रही है दोस्तों। आगे आता है आपके माउंट विंसन मैसिफ आता है। क्या आती है? माउंट विंसन मैसिफ आती है, जो अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है। क्या है दोस्तों? अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी जो पीक है अंटार्कटिका महाद्वीप का, वो हो जाएगा आपके माउंट विंसन मैसिफ हो जाएगा, जिसकी जो ऊंचाई है, जो हाइट है 5140 मीटर है दोस्तों। कितनी है? 5140 मीटर है दोस्तों। हम बात करते हैं आगे। अगला जो टॉपिक है आपका, अगला पॉइंट है आपके अंटार्कटिका के उत्तरी पश्चिमी भाग में वेडल सागर है। जो आपके अंटार्कटिका महाद्वीप है दोस्तों, हमारा जो अंटार्कटिका महाद्वीप है उसके उत्तर पश्चिम भाग में, उत्तर पश्चिम भाग में क्या है आपके वेडल सागर है। कौन सा सागर है उत्तर पश्चिम में? वेडल सागर है दोस्तों। और अगर हम बात करें दक्षिण पश्चिम के बारे में बात करें, किसके बारे में बात करते हैं? दक्षिण पश्चिम के बारे में बात करते हैं, तो दक्षिण पश्चिम में रोस सागर है। क्या है? रोस सागर है। वेडल सागर आपके उत्तर पश्चिम में हो जाएगा और आपके रोस सागर आपके दक्षिण पश्चिम में हो जाएगा दोस्तों। आगे हम बात करें जो रोस सागर है उसमें जैव विविधता के संरक्षण के लिए, जैव विविधता के संरक्षण के लिए, बायोडाइवर्सिटी के संरक्षण के लिए आपके यूनेस्को द्वारा, हमारे यूनेस्को द्वारा जैव संरक्षित क्षेत्र जिसे मेरीन बायोस्फीयर रिजर्व कहा जाता है वो घोषित किया गया है। रोस सागर को घोषित किया गया है आपके यूनेस्को के द्वारा जैव विविधता क्षेत्र यानी जैव संरक्षित क्षेत्र आपके घोषित किया गया है, रोस सागर को घोषित किया गया है। आगे हम बात करते हैं तो अंटार्कटिका पर भारत के तीन अनुसंधान केंद्र हैं दोस्तों। जो आपके अंटार्कटिका महाद्वीप है इस पर भारत के तीन रिसर्च स्टेशन है, रिसर्च सेंटर है, अनुसंधान केंद्र है। पहला आता है के दक्षिण गंगोत्री आता है दोस्तों। कौन सा होगा? दक्षिण गंगोत्री होगा। और दक्षिण गंगोत्री के हम बारे में बात करें तो भारत का पहला स्थायी अनुसंधान, भारत का प्रथम स्थायी अनुसंधान जो उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित किया गया था। और वर्तमान में ये पूरी तरह क्या हो चुका है? नष्ट हो चुका है दोस्तों। ये पूरी तरह खत्म, तबाह, विध्वंस हो चुका है। अगर हम बात करें भारत का पहला वैज्ञानिक दल 1981 में जेड आर कासिम के नेतृत्व में गया था, अंटार्कटिका महाद्वीप पर गया था। भारत का पहला वैज्ञानिक जो दल था वो 1981 में जेड आर कासिम के नेतृत्व में अंटार्कटिका महाद्वीप पर गया था दोस्तों। दूसरे अगर हम रिसर्च सेंटर के बारे में बात करें तो वो हो जाएगा आपके मैत्री हो जाएगा, जो उन्नीस सौ सत्तासी में दूसरा बना था। कब बना था? उन्नीस सौ सत्तासी में बना था। नाम क्या था दूसरे रिसर्च सेंटर का? मैत्री था। नेक्स्ट जो बात करते हैं जो वर्तमान में संचालित है वो हो गया आपके भारती हो जाएगा। कौन हो जाएगा दोस्तों? भारती हो जाएगा। और 2012 में इसका स्थापना की गई थी, 2012 में इसकी स्थापना की गई थी और वर्तमान में भी क्या है? कार्यरत है। और लारसमन हिल्स पर क्या है? ये स्थापित है। क्या है? लारसमन हिल्स पर क्या है आपके भारतीय जो अनुसंधान केंद्र है अंटार्कटिका महाद्वीप पर भारत के द्वारा संचालित, वो स्थापित है। आपके मैत्री दूसरा हो जाएगा, पहला हो जाएगा आपके दक्षिण गंगोत्री, जो पूरी तरह क्या हो चुका है, नष्ट हो चुका है। और आप सभी को पता है कि जो अंटार्कटिका महाद्वीप है उस पर छियासी परसेंट क्या पाई जाती है दोस्तों, बर्फ पाई जाती है। कितने परसेंट? छियासी परसेंट क्या पाई जाती है, बर्फ पाई जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं आपके वोस्टक के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? वोस्टक के बारे में बात करते हैं। विश्व का सबसे ठंडा स्थान, किसके बारे में बात हो रही है? विश्व के सबसे ठंडे स्थान के बारे में बात हो रही है दोस्तों। तो विश्व का सबसे ठंडा स्थान अंटार्कटिका महाद्वीप पर स्थापित जगह आपका एक स्थल है जिसका नाम क्या है? वोस्टक। वहां है विश्व का सबसे ठंडा स्थान, minus eighty nine degree Celsius, minus निवासी डिग्री सेल्सियस यहाँ का तापमान है। जिस प्रकार से विश्व का सबसे गर्म स्थान की अगर हम बात करें तो मृत घाटी यानी डेथ वैली हो जाएगी, जो कैलिफोर्निया उत्तरी अमेरिका महाद्वीप पर स्थित है। अगर हम बात करें वहां का जो तापमान रहता है वो रहता है पचपन से छप्पन डिग्री, पचपन से छप्पन डिग्री सेल्सियस होता है विश्व का सबसे गर्म स्थान। और अगर विश्व का सबसे ठंडा स्थान की अगर हम बात करते हैं तो वो हो जाएगा आपके वोस्टक हो जाएगा, जो अंटार्कटिका महाद्वीप पर स्थित है। जीव जंतु के अगर हम बारे में बात करते हैं कि भाई हर महाद्वीप पर एक जीव जंतु तो पाए ही जाते हैं, वहां पर वनस्पतियां भी पाई जाती हैं, जीव जंतु भी पाए जाते हैं। तो जीव जंतु अगर अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में बात करते हैं तो अंटार्कटिका महाद्वीप पर आपके पेंगुइन, सील, वॉलरस, समुद्री पक्षी और क्रिल मछलियों के क्या पाए जाते हैं? झुंड पाए जाते हैं दोस्तों। पेंगुइन, सील, वॉलरस, समुद्री पक्षी और क्रिल मछलियों के क्या पाए जाते हैं? झुंड पाए जाते हैं। देख लीजिए आप, आपके जो सामने जो चिड़िया दिख रही है आपको, काले चोंच वाली सफेद, जो हाथों में हाथ मिला के खड़ी है दो चिड़िया, वो हो गई आपके पेंगुइन चिड़िया हो गई। और ये ध्रुवों पर स्थित होती है, ध्रुवों पर पाई जाती है, यानी आपके अंटार्कटिका महाद्वीप पर पाई जाती है। नेक्स्ट जो आपको दिखाई दे रहा है ये, ये हो गई आपके सील, जो जलीय जीव है। कैसा है? ध्रुवीय जीव है, लेकिन कैसा है? जलीय जीव है। इसका नाम क्या है? सील है। अगर हम बात करते हैं वॉलरस के बारे में, किसके बारे में बात करेंगे दोस्तों? वालरस के बारे में हम बात करते हैं। तो वालरस आपके सील जैसा ही है, लेकिन इसके क्या है? हाथी जैसे दो दांत होते हैं। ये भी ध्रुवीय यानी अंटार्कटिका का जीव जंतु है। अगर हम बात करें आपके सामने जो आपको समुद्री पक्षी दिखाई दे रहा है, ये है आपके पेट्रल नामक पक्षी, समुद्री पक्षी है। कौन सा? एक तो होता है आपके अल्बाट्रोस जो भी समुद्री पक्षी है, और एक है आपके पेट्रल जो भी समुद्री पक्षी है, और ये भी अंटार्कटिका महाद्वीप पर पाया जाता है। और क्रिल मछलियों के झुंड भी आपके अंटार्कटिका महाद्वीप पर पाए जाते हैं दोस्तों। ये हो गए आपके क्रिल मछलियों के झुंड, ये आपकी क्रिल मछलियां हैं। अगर ये, ये हो गए इसके झुंड हो गए। आगे हम बात करते हैं, आगे हम बात करते हैं दोस्तों तो वनस्पति के बारे में हम बात करते हैं, जो आपके अंटार्कटिका महाद्वीप पर लाइकेन और फर्न जैसी क्या पाई जाती हैं, वनस्पतियां पाई जाती हैं। और आप सभी को पता है जो लाइकेन होता है वो कवक प्लस शैवाल का क्या होता है, सहजीवी होता है। और लाइकेन से आप लिटमस पत्र प्राप्त करते हैं। क्या प्राप्त करते हैं हम? लिटमस पत्र प्राप्त करते हैं। और लिटमस पत्र वायु प्रदूषक का क्या होता है, सूचक होता है। क्या होता है? वायु प्रदूषक का सूचक होता है दोस्तों। अगर हम बात करें तो ये अम्ल और जो क्षार है उसमें भी क्या करता है, विभेदन करने की क्षमता रखता है। लाल, अगर हम बात करें अम्ल जो होता है वो लाल लिटमस, नीले लिटमस को क्या कर देता है, लाल कर देता है। क्षार लाल लिटमस को नीला कर देता है। अब आता है आपके सामने लैम्बर्ट ग्लेशियर आता है। कौन आ गया दोस्तों? लैम्बर्ट ग्लेशियर आ जाएगा। जो लैम्बर्ट ग्लेशियर है विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर लैम्बर्ट ग्लेशियर है, जिसे ग्लेशियर, ग्लेशियर को हिंदी में हिमानी बोला जाता है दोस्तों। तो विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर आपके लैम्बर्ट ग्लेशियर हो जाएगा, जो अंटार्कटिका महाद्वीप पर क्या है, स्थित है। ये हो गया आपके सबसे बड़ा ग्लेशियर, जिसे क्या बोला जाता है, लैम्बर्ट ग्लेशियर। और आपके कहां स्थित है? अंटार्कटिका महाद्वीप पर स्थित है दोस्तों। कहां स्थित है? अंटार्कटिका महाद्वीप पर स्थित है दोस्तों। क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। आपको क्लास की नोटिफिकेशन और PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध मिल जाएगी। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।